नमस्कार साथियों, डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। महोदय कॉमा पर्यावरण से तात्पर्य किसी एक व्यक्ति के परिवेश से नहीं कॉमा वरन व्यक्ति के कॉमा समाज के कॉमा राष्ट्र के और इस सारी पृथ्वी के ही परिवेश से है जिसका प्रभाव व्यक्ति कॉमा समाज कॉमा राष्ट्र और सारे विश्व पर पड़ता है। विराम। पर्यावरण से तात्पर्य पेड़ पौधों कॉमा नदी पहाड़ या किसी तंत्र विशेष से नहीं कॉमा वरन उस समग्र वास्तविकता से है जिस पर मानव मात्र का अस्तित्व और उसका संपूर्ण सम आध्यात्मिक एवं भौतिक विकास निर्भर है। विराम। अस्तित्व केवल शारीरिक स्वास्थ्य ही नहीं मानसिक भी। विराम। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन में ही अच्छे स्वास्थ्य की परिभाषा है। विराम। शारीरिक स्वास्थ्य हमारे आहार पर निर्भर है जिसका स्रोत इस पृथ्वी का जल थल वायुमंडल है। विराम। मानसिक स्वास्थ्य भी प्रकारांतर से इन्हीं पर निर्भर है कॉमा क्योंकि जैसा खाए अन्न वैसा बने मन। विराम। स्वस्थ जीवन पर सबसे अधिक प्रभाव हमारे चिंतन का कॉमा हमारी परंपराओं का और उन सब परिस्थितियों का पड़ता है जो हमारे ऊपर आरोपित है या की गई है कॉमा या की जा रही है। विराम। इसलिए पर्यावरण में जल थल वायु ही नहीं कॉमा बल्कि वे सारे महत्वपूर्ण घटक है जिनका कुछ भी प्रभाव हमारे जीवन पर कॉमा हमारी क्रियाशीलता पर पड़ता है कॉमा जैसे हमारे विचार हमारे आचरण और हमारी परंपराएँ एवं संस्कृति आदि। विराम। पैरा। सदा से मानव की आकांक्षा उन्नति और विकास की रही है। विराम। जगत का अर्थ ही गतिमान और गति दोनों संभव है कॉमा उन्नति की और भी और अवनति की और भी। विराम। पहली को हम प्रगति कहते हैं कॉमा दूसरी को अगति कॉमा विगति कॉमा अधोगति या दुर्गति कह सकते हैं। विराम। वास्तव में मनुष्य ऐसा जटिल प्राणी है जिसमें अनेक विरोधाभासी और असंगत प्रतीत होने वाली प्रवृत्तियाँ और प्रतिक्रियाएँ होती है। विराम। वह कानून और व्यवस्था की मांग करता है कॉमा किंतु चलचित्र, दूरदर्शन आदि में स्वतः भड़की हिंसा या खेलों में युक्तिपूर्वक की गई हिंसा अथवा अनीति से मंत्रमुग्ध भी हो जाता है। विराम। मनुष्य अपनी ही जाति या वर्ग के व्यक्तियों के प्रति प्राय बहुत ही अधिक प्रतिद्वंदी होता है, किंतु कोई बाहरी खतरा उपस्थित होने पर उनके प्रति हद से ज़्यादा सहयोगी बन जाता है। विराम। वह सड़कों पर या युद्धों में सामूहिक विनाश के प्रति उदासीन रहता है, किंतु खान में फंसे हुए एक व्यक्ति या किसी कुएँ में गिरे हुए एक बालक की रक्षा करने के लिए ढेरों साधन जुटा लेता है। विराम। कुछ विद्वान कहते हैं कि मनुष्य बंदर की संतान हो या न हो, किंतु उसमें खालिस बंदर की द्वैध प्रकृति प्राय ही होती है। उसमें शाकाहारी बंदरों की भांति वृक्षों में उछल कूदल करने की प्रवृत्ति तो होती ही है, साथ ही ऐसे बंदरों की स्वाभाविक जिज्ञासा भी होती है जो अत्यंत संगठित गिरोहों में रहते हैं और भांति भांति का मांस खाने में मजा लेते हैं। विराम। मनुष्य की ऐसी परस्पर विरोधी इच्छा आकांक्षाओं से निपटना असंभव होता है, फिर भी किसी प्रकार का संतुलित मध्यम मार्ग अपनाना अनिवार्य होता है। विराम। यह बुद्धिमानी का रास्ता है। विराम। विद्वानों ने मानव की मूलभूत आवश्यकताओं को पाँच स्तरों में रखा है। विराम। धन्यवाद।